First of all, Vasan Bala and Alia Bhatt, hands down, you have my respect. It's funny to see कि एक ही घर में पति पत्नी एक ऐसी सिमिलर स्क्रिप्ट को चूज करते हैं जो अपनी परिवार के प्यार के लिए बॉर्डर लाइन साइकोटिक हो जाते हैं। इट डजेंट मैटर कि तुम कहाँ से हो, कहाँ से बिलोंग करते हो, पर परिवार के ऊपर जब बात आती है it just flip a switch in you कि फिर उसके बाद क्या अच्छा होता है क्या बुरा होता है आपको नजर नहीं आता। एंड इसी बात पे Vasan Bala की एक नई फिल्म रिलीज हुई Alia Bhatt के साथ, जिसका नाम है Jigra. ये कहानी एक भाई बहन के ऊपर है, जहां एक दिन सत्या का छोटा भाई वेदांग फॉरेन कंट्री में किसी फॉल्स ड्रग चार्जेस के चलते फंस जाता है, क्योंकि वो अपनी फैमिली में बुलशिट को स्मेल कर सकती है। डेथ पेनल्टी से उसका छोटा भाई गुजर रहा होता है, पर उसकी बड़ी बहन को ये इंसाफ गवारा नहीं जाता। और इसी बात पे सारे रिजॉर्ट्स को देखते हुए आखिर में उस बंदी ने लिटरली पूरे जेल को उड़ा दिया फॉरेन कंट्री में जाकर, पूरे आइलैंड पे एनार्की फैला दी, हजारों कैदियों को केओस फैलाने के लिए खुला छोड़ दिया, और वो भी सिर्फ अपने भाई को बचाने के लिए। यह कॉन्सेप्ट, लेवल और जिस स्केल पे एग्जीक्यूट हुआ है, आप यह लेवल की डिटेल किसी फॉरेन फिल्म से एक्सपेक्ट करते हो, ना कि किसी इंडियन फिल्म से। स्पेशली आप बॉलीवुड फिल्म से तो ये एक्सपेक्ट ही नहीं करते। इसको देख के फील होता है कि इसे बहुत ही वेस्टर्न टोन में शूट किया गया है। इंडियन एक्टिंग ज़्यादातर होती क्या है कि you have to put your performance out there, you have to be expressive on camera, जिसका बेस्ट एग्जांपल हाल फिलहाल की सिंघम अगेन में दीपिका पादुकोण की परफॉर्मेंस में आप देख सकते हो। एंड ये सिमिलर परफॉर्मेंस पास में Alia Bhatt ने भी कई सारे रोल्स में दी है, पर Vasan Bala मूवी के डायरेक्टर ने यह टेक लिया कि भाई मुझे इस मूवी को काफ़ी naturalistic, not too expressive, global tone देनी है। एक हीरोइन के साथ एक लीड एक्शन मूवी बनाना, जहाँ पे जो नॉर्मल ट्रोप होता है कि उस ऑरा को जस्टिफाई करने के लिए आपको मासी एंट्री देनी है, उल जुलूल भाई एक्शन सीक्वेंसेस दिखाने हैं, आइटम नंबर देना है, वो कुछ भी ऐसा इसमें नहीं होता। जो भी शॉट्स और कोरियोग्राफी है वो मेन एक्शन के लिए रिजर्व की गई है। एंड तुम्हें तभी फील हो जाता है कि मूवी इतनी कमाल की है जब शुरू में इतने कमाल का सीन हमारे सामने आता है कि जब Alia Bhatt जब प्लेन में चढ़ती है, ठूसना शुरू करती है, डेस्परेटली सारा सामान लेकर भाई जेल की ओर भाग रही होती है अपने भाई से मिलने के लिए, वहां कुछ नया रिवील नहीं हो रहा होता, just pure pure visual story telling. वो desperation होती है जब आप घर भाग रहे होते हो, जब आपने कोई न्यूज़ सुनी होती है घर से, एंड वो पैल्पिटेशन कमाल की मूवी ने कैप्चर की हुई है। जहां जस्ट you know कि director did a great job कि पूरे पाँच छः मिनट के बीच में वहां कोई कुछ खास डायलॉग्स नहीं है, पर फिर भी तुम वहां पे हुक्ड हो। I would say कि this is really a masterclass in visual storytelling, even for someone who can't speak the language of the small amount of dialogue, just from one scene can get the accurate picture of the relationship between the characters and the backstory. It's almost like a self-contained film in itself. I loved it. वहीं उसके ऊपर मैं कहूँगा कि अगर हम Characters की बात करें तो मनोज पाहवा की लास्ट मेमोरेबल परफॉर्मेंस अगर मुझे कुछ याद है तो वो होगी आर्टिकल 15 वाली, एंड उसके बाद यह वाली परफॉर्मेंस होगी मनोज जी की कि उनका स्क्रीन इंपैक्ट देख के फील होता है कि यार ये लंबे समय तक मेरे साथ रहने वाला है। जिसपे Vedang Raina also did a very good job. नए एक्टर होने के नाते ऐसी मूवी को चूज़ करना, इतना इन्फ्लुएंस होने के बावजूद भी काफ़ी अच्छी बात है कि बंदा अच्छी फिल्में करना पसंद करता है।
And now let's talk about Vivek Gomber साहब। भाई यार ए के ए हंसराज लंडा, जिनका भाई मेनेसिंग इंस्पिरेशन इंग्लोरियस बास्टर्ड्स के हंस लंडा से पूरा नजर आता है। एंड आई मीन मेकर्स ने उनके नाम में ही बता दिया। एंड यह villain is pure pop culture icon in India, बनने ही वाला है। रूल्स को फॉलो करता है, मुस्कुराते रहता है, जब सोचोगे कि भाई करेगा तब नहीं करता, और जब करता है तो आपके बदन पे जैसे दाग छोड़ के वो जाता है, काफ़ी गहरे। इस हरामी की कोई भी एंट्री ठंडी नहीं जाती, इतना कोल्ड और कमाल का है कि you just love him as a proper proper bad guy. जिसको ऐसे समझ सकते हो कि हम सबके स्कूल में एक टीचर नहीं होता है जो अपने काम में तो भाई कमाल का होता ही है, और भाई स्टूडेंट्स के लेने में और भी कमाल का होता है, और आप बहुत ही शिद्दत से उससे नफरत करते हो। एंड ठीक यहाँ पे वैसे ही हंसराज लंडा से आप भी उतनी ही नफरत करते हो कि you just like the guy, pure evil and give you chills every time जब भी वो कुछ करने की कोशिश करता है। क्योंकि एक तो he is extremely good in his job, और वो वॉयलेंस रखता है अपने अंदर, और कितनी भी स्ट्रेसफुल सिचुएशन क्यों ना उसके सामने आ जाए, बहुत ही काम होके खुद को प्रेजेंट करता है, और वो कामनेस देख के ही उस स्ट्रेसफुल सिचुएशन में आप बहुत ही अनईजी फील करने लगते हो कि भाई है क्या तू। एंड मज़ा आए विवेक गोम्बर साहब आपको देखकर, आपने दिल जीता अपना। जिसके अंत में मैं यही बोलना चाहूँगा कि this movie is really special and it's definitely going to leave a mark not just for women in films in India but also for men, क्योंकि ऐसी होती हैं Quality Films, रिस्पॉन्सिबल फिल्म्स जो कि और बननी चाहिए, जो ग्लोबल स्केल पे खुद को इज्जतदार तरीके से रिप्रेजेंट कर सके। It defines you as an actor कि जब इस, आप इस तरीके की मूवी करते हो। Alia Bhatt का कैरेक्टर कोई अच्छा किरदार नहीं है और ना ही वो खुद को जस्टिफाई करता है। वो बताता है कि मैं सिर्फ एक बहन हूँ जो अपने भाई को बचाना चाहती है। इसमें दिखता है नो बुलशिट एक्शन, इतने बड़े स्केल पे कमाल की कॉम्बैट कोरियोग्राफी और साइलेंस। और वो जो साइलेंस आपको जब सुनाई देती है आप उसकी इज्जत करते हो। एंड यहाँ मैं इसी बात पे Alia Bhatt की इज्जत करता हूँ कि उन्होंने ये फिल्म करी एंड Vasan Bala ने ये फिल्म बनाई। And I am expecting great things from both of them. And एक बार मैं फिर से बोल देता हूँ कि ये फिल्म आपके रोज़मर्रा वाली नॉर्मल इंडियन ऑडियंसेस के लिए नहीं है, जो मासी मासी मूवी देखकर पागल हो जाती है, जिसमें कुछ डायलॉग बाजी होती है, आइटम नंबर होते हैं, एक्शन होते हैं। ये काफ़ी मैच्योर टेक लेती है अपने फैमिली इश्यूज़ पे, परिवार के बड़े बच्चों के ऊपर और स्टोरी टेलिंग पे। बहुत ही कम ऐसी मूवीज़ इंडिया में बनती हैं एंड आई थिंक इस मूवी को अभी हमारी ज़रूरत है। आई लव्ड इट एंड जाके इसे ज़रूर देखना अगर देख सकते हो तो, क्योंकि अगर ये ओ टी टी पे आगे इज्जत कमाएगी ना तो फिर मत कहना कि इंडिया में ऐसी मूवीज़ बनती ही नहीं है। And again one of the best performances by any Indian actress in modern times, hands down. और अभी मौका है तो जाके ज़रूर देखना, और तब तक के लिए देखते रहिएगा PJ Explained.